Hello guys, welcome to Indo-Nepal Kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं चीज़ चिल्ली। दोस्तों, बिल्कुल कम सामग्री में घर पे आसानी से बनाएँगे। वीडियो अच्छी लगेगी तो एक लाइक, चैनल फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों। तो यहाँ पे मैंने लिया है डेढ़ किलो चिकन, ये बोनलेस चिकन है दोस्तों। तो इसको पहले अच्छी तरह से मैंने धो दिया है दो तीन बारी पानी में और एक छन्नी में डाल के इसको रख दिया था। तो पानी इससे अच्छी तरह से निचड़ गया है। यहाँ पे मैं नमक डाल रही हूँ दो चम्मच स्वाद अनुसार। एक चौथाई लाल मिर्च डालेंगे और एक चौथाई कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने लिया है तीन टेबल स्पून अरारोट। तो इस तरह से डाल देंगे इसमें। देखिए मैंने थोड़ा भर भर के डाला है। ये जो छोटे वाला टेबल स्पून होता है वो लिया है। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने लिया है तीन अंडे। अब अंडे को इस तरह से मैं तोड़ के डाल रही हूँ। तो एकदम ध्यान से डालना चाहिए, कई बारी अंडे के छिलके भी बीच में गिर जाते हैं तो मज़ा ख़राब हो जाता है, तो हमें थोड़ी ध्यान से ही डालना चाहिए। अब मैंने तीनों अंडों को डाल दिया है। तो दोस्तों इस तरह से आराम आराम से इसको मिक्स करेंगे, क्योंकि थोड़ी ज़ोर से हाथ डालेंगे तो अरारोट एकदम उछल जाता है। तो पहले आराम से ही करना चाहिए। अब इसको मिक्स करेंगे दो तीन मिनट अच्छी तरह से। तो इस तरह से अभी हल्के हल्के मिक्स हो रहा है दोस्तों। तो जितनी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे उतनी अच्छी तरह इसमें कोटिंग होएगी और नमक मिर्च एकदम अच्छी तरह से मिलेगा। और दोस्तों ये इसमें मैंने अंडा इसलिए डाला हुआ क्योंकि जब फ्राई करने के टाइम पे है ना तो एकदम तेल के छींटे बाहर नहीं निकलेगा। तो इस तरह से बनाएंगे तो नहीं तो कितनी ज़्यादा छींटे पड़ती है ना, वो बिल्कुल नहीं होएगा और खाने में भी बहुत टेस्टी बनेगा। तो दोस्तों एक घंटे के लिए मैरिनेशन करके हमने रख दिया है। यहाँ पे मैंने दस से बारह लहसुन के कली लिया है। इसको मैंने पहले लंबे लंबे चीरा दिया है। तो इस तरह से चॉप कर लेंगे। तो इस तरह से करने से लहसुन के एकदम बारीक पीस हो जाते हैं। तो हमें जितने भी चाहिए इस तरह से ही कर लेंगे ये सारे लहसुन को। तो दोस्तों अभी मैंने इन्हें इस तरह से लहसुन कर लिया है। अब दूसरी साइड पे मैंने सब्ज़ी लिया हुआ है।
यहाँ पे मैंने दो एक बड़े साइज़ के शिमला मिर्च एक ही साइज़ के पीस काट लिया है और तीन हरी मिर्च लिया है। हरी मिर्च को इस तरह से दो दो चीरा दे देंगे दोस्तों। तो ये अभी मैंने इस तरह से दे दिया है। यहाँ पे मैंने चार पांच नॉर्मल साइज़ के प्याज लिया हुआ है। प्याज को अब इस तरह से काट देंगे। तो दोस्तों देखिए, अभी हमने इस तरह से काटा है। कोशिश करेंगे एक ही साइज़ के काटने के, लेकिन प्याज तो कोई बड़े छोटे होते हैं तो थोड़ी बहुत साइज़ में गड़बड़ी हो ही जाती है दोस्तों। तो इस तरह से हमने सब्ज़ी को भी चॉप कर लिया है। अब दोस्तों जो मैरिनेशन करके रखा था चिकन, उसको एक बारी इस तरह से हिलाएंगे, मिलाएंगे कि ताकि नीचे जो अरारोट बैठा होएगा वो भी अच्छी तरह से मिक्स होएगा। तो देखिए दोस्तों, बिल्कुल सही हो गया है। अब मैंने दूसरी साइड पे कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया था तेल डाल के। अब देखिए कितना धुआं छोड़ रहा है, तेल हमारे बिल्कुल सही गर्म हो गया। अब इसमें एक एक पीस करके चिकन डाल देंगे। तो जितना चिकन आएगा उतनी डालेंगे। अभी तो इसमें थोड़ी और आ रहा है। तो इस तरह से मैंने इसमें डाल लिया है दोस्तों, जितना आ सकता था। तो अभी इसको तीन चार मिनट हो गया है चिकन डाला हुआ है। एक बारी इस तरह से इसको पलटा देंगे ताकि ऊपर वाले हिस्से नीचे हो जाए, सेक अच्छी तरह लगेगा। फिर इस तरह से इसको मैं हिला रही हूँ। तो जो पीस जुड़े हुए हैं उसको अलग कर देंगे। तो इस तरह से अभी तीन चार मिनट इसको मैं छोड़ दूँगी इस तरह से। अब देखिए तीन चार मिनट बाद एक बारी और मैं हिला रही हूँ। तो बीच में एक दो बारी और हिलाया था दोस्तों। तो देखिए सात आठ मिनट में चिकन फ्राई हो गया है। तो इस तरह से बिल्कुल सही हो गया है, अब निकाल देंगे। तो दोस्तों एक ही बारी फ्राई किया है, डबल करने की ज़रूरत नहीं है, बस एकदम लाल हो गया है, तेल में बबल्स आने बंद हो गया तो मतलब चिकन आपका पक गया है। तो इस तरह से मैंने सारे चिकन कर लिया। अब उसी कढ़ाई में मैंने बाकी के तेल निकाल लिया और इसमें लहसुन डाल के इस तरह से भून रही हूँ। अब लहसुन हल्का हल्का हो रहा है, थोड़ी देर और भुनेंगे। देखिए दोस्तों गोल्डन कलर के हमारे लहसुन हो गया है। अब इसमें मैं प्याज डाल दूँगी। प्याज के साथ ही हरी मिर्च और शिमला मिर्च भी डाल देंगे। तो इस तरह से एक एक आधा बारी हिला दूँगी। तो दोस्तों यहाँ पे आगे नमक चिकन में हमने डाला था, तो इस सब्ज़ी के हिसाब से स्वाद अनुसार एक चौथाई नमक डाल रही हूँ। बिल्कुल थोड़ी सी लाल मिर्च डाला है। एक चम्मच विनेगर डालेंगे।
एक चम्मच ही सोया सॉस डालेंगे दोस्तों, ज़्यादा नहीं डालेंगे। और टमाटो केचप डाल रही हूँ मैं बड़े चार चम्मच। तो चिकन डेढ़ किलो है तो थोड़ा सॉस भी ज़्यादा ही लगेगा। तो इस तरह से चार चम्मच डाल दिया। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो देखिए, अब यहाँ पे मैंने एक गिलास में पानी लिया है, आधा गिलास पानी डाल दिया है। तो इस तरह से जो सॉस है ना, एकदम गाढ़ा हो गया था, पतला होएगा। तो इस तरह एक पंद्रह बीस सेकेंड मैंने इस तरह से हिला दिया है। अब जो हमने चिकन सारे फ्राई किया था, उसको डाल देंगे। अब इस तरह से मैंने डाल लिया दोस्तों। अब इसको एकदम आराम आराम से मिक्स करेंगे। जैसे गर्म होता जाएगा तो पीस सॉफ्ट हो सॉफ्ट हो जाता है। फिर उसके बाद में चिकन की क्वांटिटी थोड़ी कम होएगी। अभी तो अभी ज़्यादा लग रहा है, कढ़ाई में जैसे ज़्यादा है। तो देखिए, थोड़ी देर बाद अभी मैं इसको हिला हिला के मिक्स कर रही हूँ। क्वांटिटी काफ़ी कम हो गई है। तो इस तरह से हो जाता है दोस्तों। अब मैं इसमें एक पीस हाथ में लेके चेक कर रही हूँ। देखिए कितना कितनी अच्छी तरह से पक गया है और इतना सॉफ्ट है, अंदर से उतनी ही जूसी बने हुए हैं दोस्तों। तो देखिए कितनी आसानी से बन गया है ना। तो जैसे मैंने बनाया है, वैसे एक बारी बना के ज़रूर देखना दोस्तों। उम्मीद करती हूँ आप सभी को रेसिपी पसंद आएगी। दोस्तों, फ्रेंड फैमिली के साथ वीडियो शेयर करिए और आप कौन सी रेसिपी देखना चाहते हैं मुझे कमेंट करिए। फुल वीडियो देखना दोस्तों। Thank you so much.